Mangal ने दिखाई Saumya की औकात, मुंह पर पोती कालिख। आप देख रहे हैं serial siyapaa, जहां पे मिलती है शो से जुड़ी अमेजिंग जानकारी। आप हमें फेसबुक पर भी फॉलो कर सकते हैं। टीवी serial mangal lakshmi में आप देख ही रहे हैं कि कैसे करवा चौथ के मौके पर Mangal की ज़िंदगी में बहुत बड़ा तूफान उठा और उस तूफान का नाम था Saumya, जहां Adit और Saumya ने शादी करके Mangal को करवा चौथ का बहुत ही बड़ा शॉकिंग सरप्राइज दिया। तो अब एक के बाद एक घर वाले सभी लोग Mangal की तरफदारी में उतर आए। इतने ही नहीं, शो के अपकमिंग ट्रैक में दिखाया जा रहा है कि कैसे Saumya और Adit अपनी एक नई दुनिया बसा चुके हैं, अपना एक नया घर बसा चुके हैं, जहां पर ना तो Adit के बच्चे हैं और ना ही उसका परिवार है। बावजूद इसके Saumya को अभी Mangal से काफ़ी ज़्यादा टेंशन है, उसे Mangal से इनसिक्योरिटी है, तभी तो Mangal को मार्केट में देखकर वो औरतों के कान भरना शुरू करती है और वो Mangal को यहाँ डिफरेम करने की कोशिश करती है। शो के अपकमिंग एपिसोड में दिखाया जाएगा कि जो Mangal है वो देख कर के Saumya को काफ़ी ज़्यादा Panic हो जाएगी और वो वहीं मार्केट में बैठ कर के ज़ोर ज़ोर से रोने लगेगी। उसकी हालत देखकर सभी औरतें समझ जाएंगी कि गलत Mangal ने नहीं किया बल्कि गलत Mangal के साथ हुआ है। सोर्सेस की माने तो वहां पर मौजूद औरतें और Mangal की मां मिलकर के Saumya के मुंह पर कालिख पोतने वाली हैं। जी हाँ, ऐसा ही होगा शो की कहानी में आगे और उसको सही औकात भी दिखाएंगी। Mangal की इस हरकत के बाद में Saumya रोते हुए आएगी घर और Adit के सामने फूट फूट कर रोएगी और उसे कहेगी कि ये देखो Mangal ने ये क्या किया है। जैसे ही Adit देखेगा कि Saumya के मुंह पर कालिख पुती है, उसे बिल्कुल भी विश्वास नहीं होगा कि ये सब कुछ Mangal ने किया है। वो शॉक हो जाएगा, वो सरप्राइज हो जाएगा, वो Mangal की तरफदारी करते हुए कहेगा कि क्या कह रही हो तुम, ये Mangal ने किया है, मैं मान ही नहीं सकता। आखिर वो उसमें इतनी हिम्मत कैसे आ गई, आखिर उसको हुआ क्या है, वो ये सब हरकतें क्यों कर रही है। तभी Saumya इरिटेट होती है और वो कहती है कि नहीं Adit, ये सब कुछ Mangal ने नहीं किया बल्कि उसने करवाया है अपनी माँ से और उन औरतों से जिन्होंने मुझे बीच मार्केट में रोक कर के इतना ज़्यादा बुरा ह्यूमिलेट किया। और तुम्हें पता है Adit, Mangal की माँ मुझे कितनी ज़्यादा घटिया बातें सुना रही थी, मुझे कितना एम्बेरस फील हो रहा था। Adit या Saumya को समझाने की कोशिश करता है, वो कहता है कि देखो Saumya, ऐसा कुछ भी तुमने गलत नहीं किया है, तुमने तो खुद सबको बताया ना कि हमने शादी कर ली और सबने मान भी ली है, तो फिर अब तुम कंफ्यूज क्यों हो रही हो। दूसरा, Saumya वो तुमसे जलती है, इसीलिए वो ऐसा कर रही है। लेकिन तुम टेंशन मत लो, हम दोनों का जो बॉन्ड अब बना है वो कभी भी नहीं टूटेगा और तुम्हें ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। वेल, ये बात सुनकर के Saumya फ़िलहाल तो Adit के गले लग जाती है, लेकिन उसे अभी भी डर सता रहा है कि कहीं Adit से Mangal उसे अलग ना कर दे। अब क्या लगता है आपको, कमेंट करके ज़रूर बताएं कि Mangal को अब क्या करना चाहिए। अगर Adit उसके पास वापस आता भी है तो क्या Mangal को एक्सेप्ट करना चाहिए? कमेंट कीजिए। साथ ही वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब करें और फेसबुक पर भी हमें फॉलो कर सकते हैं।